Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको वन टू ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी angrakha style की फ़्रॉक बनाना सिखा रहे हैं। इसके लिए हमने सिर्फ वन मीटर फैब्रिक लिया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो पीस योक के लिए ले लिए हैं, जिसकी लेंथ नाइन इंच है और चौड़ाई में ये फोर्टीन इंच है। अब हम इसको फोल्ड करके रख लेते हैं। यहाँ पर फोर लेयर हमारी हो गई है। शोल्डर हमें इसका 4.5 इंच रखना है और आर्म होल की लेंथ भी हमें इसकी 4.5 इंच रखनी है। यहाँ से ऐसे करते हुए हम इसको चकोर कर लेते हैं। आर्म होल में हम इसके गोलाई कर लेते हैं। नेक की चौड़ाई हमें टू इंच रखनी है। टू इंच से हल्का सा कम आप रख सकते हैं अगर आपको चौड़ाई में कम नेक चाहिए, और लेंथ में इसको 2.5 इंच रखते हैं। ऐसे करते हुए हम इसमें गोलाई कर लेते हैं। यहाँ से आधा इंच, पॉइंट फाइव इंच हम फिटिंग के लिए निशान लगा लेते हैं और इस निशान को ऊपर तक ऐसे करते हुए मिला लेते हैं। यहाँ से हमें फिर नीचे की साइड से आधा इंच पर गोलाई का निशान लगाना है, इससे फ्रॉक साइड से लटकती नहीं है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। साइड में से भी हमें ऐसे ही इसको कटिंग कर लेना है। शोल्डर पर से हम इसको ढालदार कटिंग कर देते हैं, क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं, इससे फ्रॉक की फिटिंग अच्छी आती है। नेक भी हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया है। ये देखिए दोनों पीस यहाँ पर हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। अब हम इसमें 2.5 इंच का निशान लगा लेते हैं और इसको काट लेते हैं। ये बैक नेक हम खोल रहे हैं जिससे बेबी के सिर में पहनाने में परेशानी ना हो। ये हमने एक स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लेंथ में ये फोर इंच है। यहाँ पर रखकर हमें इसको लगानी है। ये दो पीस हमने घेरे के लिए लिए हैं जिसकी लेंथ ट्वेल्व इंच है और चौड़ाई में ये ट्वेंटी एट इंच है। ये रेब की हमने Piping ली है नेक में लगाने के लिए। ये एक डिज़ाइनिंग के लिए हमने पीस लिया है जिसकी लेंथ टेन इंच है और चौड़ाई में ये थर्टी वन इंच है। इसको हम यहाँ पर थ्री इंच का निशान लगाते हैं ऐसे करते हुए, और दूसरी साइड से हमें इसको बिल्कुल कॉर्नर पर मिला देना है तिरछा करते हुए। ये देखिए ऐसे करते हुए हमने इस पर निशान लगा लिया है। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। ये हमारा डिज़ाइनिंग पीस बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पर हमें इसमें ऐसे करते हुए प्लेट्स डालनी है और इसको प्लेट्स डालते हुए हमें बिल्कुल योक के बराबर कर लेना है। नीचे की साइड इसमें हमें Piping लगानी है। ये जो डिज़ाइनिंग पीस किया था उसके लिए हम सीधी Piping काट रहे हैं नीचे की साइड लगाने के लिए वन इंच की। ये वन इंच की हमने रेब की Piping cutting की है आर्म होल में लगाने के लिए।
ये 2.5 इंच की हमने एक पट्टी ली है, जिसकी चौड़ाई 2.5 इंच है और लेंथ में 35 इंच है। इसको हमें डबल कर लेना है और ऐसे यहाँ पर करते हुए इसमें प्लेट्स डालनी है। अब जो हमने पट्टी कटिंग की हुई है उसको डबल कर लेते हैं और उसके ऊपर एक कच्ची सिलाई लगा लेते हैं, जिससे ये अच्छी तरीके से सेट हो जाती है और हमें इसमें चुन्नटें डालने में परेशानी नहीं होती है। पूरी पट्टी पर यहाँ पर हमने इस पर सिलाई लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें यहाँ पर ऐसे करते हुए बारीक बारीक चुन्नटें डालनी है और जो हमने अपने योग पर निशान लगाया है उसके बराबर इसको कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी ये चुन्नटें डलकर तैयार हो रही हैं। ऐसे ही हमें अपने पूरी फ्रिल पर चुन्नटें डालकर इसको तैयार करना है। ये फ्रिल हमारी तैयार हो गई है। अब हमने रेब की जो Piping cutting की हुई है उसको यहाँ पर रखना है और हल्का हल्का सा इसको खींचना है। किसी भी जगह से हमें इसको ज़्यादा नहीं खींचना है। ऐसे करते हुए Piping को हम फ्रिल पर अपनी लगा लेते हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर देते हैं। थोड़ा थोड़ा सा फैब्रिक ही हमें इसके अंदर की साइड का कट करना है। अब हम ऊपर की साइड को इसको फोल्ड करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, जिस साइड से हम सिलाई लगा रहे हैं उस साइड से ये हमारी सीधी फ्रिल है और नीचे की साइड से हमारी ये उल्टी फ्रिल है। आप देख सकते हैं Piping की शेप हमारी कितनी ज़्यादा प्यारी आ रही है। इसी तरीके से आपको इसमें Piping लगाकर इसको तैयार कर लेना है। ये देखिए फ्रिल यहाँ पर लगाकर हमने तैयार कर ली है। अब यहाँ पर हम जो निशान लगा रहे हैं 1.5 इंच का हमें यहाँ पर निशान लगाना है आर्म होल की साइड से। ये हमने निशान लगा लिया है यहाँ पर और नीचे की साइड से भी हमें फ्रिल से थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक को छोड़ देना है, जिससे हमारी लेंथ यहाँ की भी निशान की 1.5 इंच बैठ रही है। 1.5 इंच पर ही हम निशान लगा लेते हैं। अब ये देखिए ऐसे हमें इसको यहाँ पर लगाना है तो हम इसी तरीके से angrakha style में हल्का सा गोलाई वाला वी शेप करते हुए इस पर निशान लगा लेते हैं। ये निशान यहाँ पर हमने लगा लिया है। अब हमें Piping को यहाँ पर रखना है और Piping के ऊपर जिस जगह हमने Piping तैयार करने के लिए सिलाई लगाई थी उसी जगह पर हमें इस पर सेट करते हुए सिलाई लगा लेनी है।
फ्रेंड्स, ये फ्रॉक बनकर बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है और बहुत छोटे से फैब्रिक में ये बन जाती है। आप भी अपनी बेबी के लिए एक बार इसको ट्राई करें। ये देखिए, फ्रिल यहाँ पर हमारी लगकर तैयार हो गई है। अब हम दूसरा पीस लेते हैं अपना और बैक नेक तैयार कर लेते हैं। ये पट्टी को हमें यहाँ पर ऐसे करते हुए रखना है और इसको दूसरी साइड में पलटना है। तो यहाँ पर बीच में हम हल्का सा कट लगा लेते हैं जिससे इसको पलटने में परेशानी नहीं होती है। सभी फैब्रिक इस पट्टी के नीचे को करते हुए हम इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं जिससे ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब हम इस पट्टी को फोल्ड कर लेते हैं और नीचे की साइड से हमें इसको चकोर करना है। दूसरी साइड से भी हम इसको ऐसे ही करते हुए फोल्ड कर लेते हैं यहाँ पर। ये देखिए कितनी प्यारी सी हमारी बैक नेक की पट्टी लगकर तैयार हो गई है। अब हम अपने दोनों पीस फ्रंट साइड का और बैक साइड का मिला लेते हैं और शोल्डर पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रंट शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम जब Piping या स्लीव्स वगैरह लगाते हैं तो ये साइड से खुलते नहीं हैं। अब हम अपनी नेक की ये पट्टी लगा रहे हैं। नेक की पट्टी हमें फ्रॉक के कलर की ही लगानी है। इस पट्टी को हमें अंदर की साइड को फोल्ड करना है, इसलिए हमें इसको ढीली ढीली छोड़ते हुए लगाना है। किसी भी जगह से हमें इसको ज़रा सा भी नहीं खींचना है। Piping के अंदर का कपड़ा हमें हमेशा बराबर लगाना, सिलाई बराबर लगानी चाहिए, जिससे हमारी Piping की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। अब हम इसमें हल्के हल्के से कट लगा लेते हैं, जिससे पट्टी को पलटने में आसानी होती है। Piping में हम अंदर की साइड को कट नहीं लगाते हैं और अगर अंदर की साइड को फोल्ड करने वाली पट्टी लगाते हैं तो उसमें हल्के हल्के से कट लगाते हैं, जिससे वो आसानी से मुड़ सके। अब सब फैब्रिक इसी पट्टी के नीचे की साइड को करते हुए हम इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं, जिससे ये अंदर की साइड को मोड़ने में परेशानी नहीं होती है। ये हमारी पट्टी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो गई है। अगर आपका एक्स्ट्रा फैब्रिक अंदर की साइड को ज़्यादा है तो आप कट कर दीजिए और अगर थोड़ा सा ही है तो इसी में ही फोल्ड कर दीजिए। ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने यहाँ पर कट कर दिया है क्योंकि हमारा इसमें थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा फैब्रिक था। ये देखिए पट्टी हमारी लगकर तैयार हो गई है। अब हम इसको ऐसे करते हुए यहाँ पर फोल्ड करते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। इस तरीके से आप पट्टी किसी भी चीज़ में लगाएंगी, आपकी पट्टी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से लगकर तैयार होगी और कहीं पर भी आपके नेक में या आर्म होल में झोल नहीं आएगा।
इसलिए हमने आपको पूरी पट्टी लगाना बताया है, जिससे आप आसानी से नेक बना सकें। ये देखिए हमारा नेक कितना प्यारी सी शेप का बनकर तैयार हो गया है। अब ये हम आर्म होल की Piping लगा रहे हैं। फ्रेंड्स, Piping को आर्म होल की हमें योक के रॉन्ग साइड पर रखना है, उल्टी साइड पर रखना है और सीधी साइड को इसको पलटना है और इस Piping को हमें हल्का सा धीरे धीरे से सब जगह से खींचना है, क्योंकि ये हम Piping लगा रहे हैं, अंदर की साइड की फोल्ड होने वाली पट्टी नहीं लगा रहे हैं। इसमें हमें अंदर की साइड कट नहीं लगाने हैं, ऐसे ही इसको फोल्ड कर देना है। और जो सिलाई नीचे की साइड की हमारी आई हुई है उसको हमें इसी Piping के नीचे की साइड में दाब देना है, जिससे इसमें फिनिशिंग बहुत ज़्यादा आती है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी ये Piping बनकर तैयार हो रही है। फ्रेंड्स, Piping लगाते समय एक बात का ध्यान रखें, अगर आप Piping फुल रेब की काटती हैं तो आपकी Piping की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी। इस साइड में भी हम ऐसे ही Piping लगाकर तैयार कर लिया है। ये हमारा योक बनकर तैयार हो गया है। अब ये हमारी डिज़ाइनिंग पट्टी है, इसके लिए हमने सीधी Piping cutting की हुई है अपनी। इसको हम यहाँ पर रखते हैं। फ्रेंड्स, इनमें से हमें कोई से भी फैब्रिक को खींचना नहीं है, दोनों को बिल्कुल बराबर रखते हुए हमें इस पर सिलाई लगानी है, क्योंकि ये हमारी सीधी पट्टी है। अगर आप इसको खींचेंगे तो नीचे के फैब्रिक में झोल आ जाएगा। अब इसको भी हम फोल्ड कर लेते हैं और जो सिलाई इसके अंदर की साइड हमने लगाई है उसको दाब देते हैं इसी Piping के नीचे। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी इसमें Piping बनकर तैयार हो रही है। इसी तरीके से आप भी अपनी किसी भी चीज़ में Piping सीधी भी लगा सकती हैं और क्रॉस की भी लगा सकती हैं। ये Piping हमारी लगकर तैयार हो गई है। अब हमें इसमें प्लेट्स डाल लेनी है। वन इंच की गहराई की हमें इसमें अंदर की साइड को करते हुए प्लेट्स डालना है और प्लेट्स डालकर हमें इसको अपने योग से माप लेना है। चौड़ाई योग के बराबर करनी है। अगर आपका हिस्सा कम या ज़्यादा आ रहा हो तो आप चुन्नटें खोल भी सकती हैं थोड़ी सी और चुन्नटें डाल भी सकती हैं। ये देखिए किस तरीके से इसकी लहर आ गई है नीचे की साइड डिज़ाइनिंग पीस की। तो ऐसे ही हमें इसमें सब प्लेट्स डालकर तैयार करना है। ये हमारा डिज़ाइनिंग पीस बनकर तैयार हो गया है। अब हम अपना योग लेते हैं और इसको यहाँ से ऐसे करते हुए चुन्नटें डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, आप इसमें धागे की चुन्नटें भी डाल सकती हैं या हाथ से बारीक बारीक चुन्नटें भी डालकर इसको तैयार कर सकती हैं।
ये देखिए यहाँ पर ये हमारा चुन्नटें डालकर हमारा घेरा बिल्कुल योग के बराबर हमें माप लेना है। अब नीचे का घेरा हम फोल्ड कर लेते हैं। बैक साइड का घेरा भी हमें ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। ये घेरा यहाँ पर हमारा फोल्ड हो गया है और ये ऊपर की साइड हमने चुन्नटें डाल ली हैं। अब हम अपना डिज़ाइनिंग पीस लेते हैं। फ्रेंड्स, इन दोनों पीसों की ऊपर की चौड़ाई बिल्कुल योग के बराबर होनी चाहिए। अब हम इसको यहाँ पर इस पर लगाकर सेट करते हैं, जिससे हम योग में जब इसको लगाएंगे तो हमें परेशानी नहीं होगी। आप देख सकते हैं ये दोनों पीस हमारे बिल्कुल बराबर हैं, कहीं से भी कमियां ज़्यादा नहीं हैं। अब हम इस साइड में भी इसकी सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। घेरा हमारा आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा ये बनकर तैयार हो गया है। अब हम अपना योग लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल बराबर हमारा योग घेरे के है। योग और घेरा हम एक साथ जोड़कर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, क्योंकि ये जल्दी से फिर हमारे फैब्रिक उधड़ते नहीं हैं। इसकी चुन्नटों को सेट करते हुए हम इस पर सिलाई लगाकर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर योग और घेरा हमारा जुड़कर तैयार हो गया है। दूसरा घेरा और योग भी हम अपना ऐसे ही जोड़कर तैयार कर लेते हैं और नीचे की साइड से बैक साइड का घेरा भी फोल्ड कर लेते हैं। दोनों घेरे यहाँ पर हमने लगाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसमें साइड की फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, आप फिटिंग की सिलाई अपनी बेबी का मेजरमेंट लेकर उसके हिसाब से भी इसमें लगा सकती हैं। यहाँ से पक्का करते हुए हम इसको निकाल लेते हैं। दूसरी साइड में भी हम फिटिंग की सिलाई ऐसे ही लगाकर इसको तैयार कर लेते हैं। ऐसे हमारी फ्रॉक तैयार हो गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना प्यारा सा इसका डिज़ाइन बन के तैयार हो गया है और आर्म होल की Piping और नीचे का डिज़ाइन भी आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी ये फ्रॉक बनकर तैयार हो गई है। आप भी एक बार अपनी बेबी के लिए इसको ट्राई करें। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन।